प्यारी सा संगज जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते आज आपां गुर्द्वारा नानकसर ठाट जगराओं वेच पहुँचे होए हां जिते बाबा नांद सिंग जी माहराजी द्वारा दर्साई ते सिखाई शीरी गुरु गरंस साहब जी दी जो सेवा नानकसर वेच होंदी है उस दी मिसाल किते वी नहीं मिल दी लोग पामे कुछ आखी जान पर सादगुरु प्रती जो पावना ते सदकार दास ने एथे देख्या है और होर किते विखन वेच नहीं होंदा जे किसे ने सादगुरु शीरी गुरु गरंस साहब जी दा सदकार ते सेवा करनी सिखनी है ता ओहो नानकसर तों सिखे नानकसर अस्थान लुद्याने जिले विच जगराओं तो मोगे बल जान देया जगराओं तो छे किलोमिटर दी विथ ते स्थित है जदो सांत बाबा नान सिंग जी महराई ने किसे पक्ती वाली थांदी चोन करनी चाही ता कई थामा वेख दे वेख दे आन्त ओह जदो नानकसर दे स्थान ते पुझे ता इसनों सर्बोतम समझया ए अस्थान उस समय चाडियां बूटियां आद नाड़ पर रहा होया सी दुझे एथे उजाड होन करके जानवरादियां हडियां आदवी बहुत सन एवी समझया जन्दा है कि एथे पूध प्रेद रेंदेहन इसलिए एथे मनुखता वस्णा असंभव है होर साप ठूहें जीव जन्तु आदवी बेशुमार सन जिसलिए ए था मनुखी जीवन दे योग नहीं सी प्रन्तु जिस समय बाबाजी ने कहा कि ए था साड़े योग है ता सेवक अत्यां थहरान होई ते बाबाजी नो बेंती किती के आप इस स्थानों योग क्यों समय दे हो बाबा नन सिंग जी महराई ने आनानों दसया के एस स्थान दा ना नानक सार इसलिए रख्या सी के एथे साइब शिरिकुर नानक देव जी ने चरन पाए हन फेर ओनाने बाबा नन सिंग जी नो पुछया के शिरिकुर नानक देव जी ने अथे कदों के चरन पाए इस दा उत्तर देंदें बाबा नन सिंग जी ने के हा के शिरिकुर नानक देव जी महराई ने 1510 इसवी वेच आपने पवितर चरन इस तरती ते पाए सान केवल माहरा इन्हें अपने पुवितर चर्न ही नहीं पाए सगों कुझ अर्षा के सस्थान ते ठेरे भी सन एहे कुझ अर्षा केंटेंदा भी हो सकदा है राददा भी हो सकदा है ते दिनांदा भी हो सकदा है सपष्ठ है के महान तपस्वी महान अनुभवी ते जगत पिता गुरु बाबा जी नू ए था जरूर पसांद आई जित्थे ओना ने अपना आसन लोना योग समझेया जित्थे शिरीगुर नानक देव जी दा मन टिकया ओ किन्नी पागावाली ते महान था होईगी एवी संबब है कि जदो साथगुरु टका विच बैठे होणगे ता बाणी भी उचारी होईगी ए सब कुछ रालके ही ए स्थान नू साचखन जेही तरती बणो देहन निश्चे ही शिरू कुर नानक देव जी दे साचखन जानदा स्थान अनू पवी साथ बाबा नान सिंग जी नू की लणदा कारण बढ़या अजे भी पुराणे संगी दस्थेहन कि जदो बाबा जी इस स्थान ते पुझे ता ओह एकदम रुक गए ते कैन लगे एही पवितर स्थान है जितो सानू पगती दी महक ओंदी है सो सेवका ने भुकम मनुसार इस स्थान नू साफ कीता ते पुरा त्यार कीता उस समे इस दा नाम कुटिया जा ठाठी सी पर पिछो नानक सर पर चलित हो गया संथ बाबा नान सिंग जी महराई तो पिछो ओना दे वरुसाय महापुर्शा ने जिनने वी अस्थान बढ़ाए हन ओना दे नाम वी नानक सर दे नाम ते ही नानक सर रख्या सिख तरम विच गुरू दे अस्थान नू गुर्दवारा जा देहोरा जा डेरा कहा जन्दा है पर नानक सर विच इस अस्थान नू ठाठ कहा जन्दा है ठाट शबद, ठाट तों बनया है, जिस दे अर्थन, रचना, जा बनावट, जा अस्थान, जिस परकार गुर्बाणी विच भी ओंदा है, पूरा ठाट बनाया पूरे, वेखो एक समाना, एह शिरिगुर अमरदास जी दी बाणी है, बाबा जी दा इस तों पाव ए सी, के ओ जिते गुरु साहब दा प्रकाश होवे, अते दिवान साज सकन, एथे ही बिहंगमादवी रह सकदे हन, बाबा जी आम तोरते निवेकली थाँ पसंद करया करदे सन, एसले जिते विए कां थुन्दा, ओथे ठाट दी उसारी किती जान्दी सी, पहलों पहलता बाबा जी, ए ता बाबा जी कची कुटी आपनोण दी आगया, देद दे सन, फिर जदो ता शिरी गुरु ग्रण साहब जी दी निरंतर सेवा अरंब किती, ता गुरु साहब आस्ते एक कमरा, जापो रा, अडरा पनवालें दे सन, एक कमरा ओना दे अपने वास्ते होंदा सी, एक कमरा रा जली सोटी नाड लकीरां खेज दे सन, अते ओना लकीरां उपर सेवा को सारी कर दे सन, बाबा जी दा नियम सी, के कच्चा पो रा, जां कुटिया त्यार करवोंदे सन, ते जान समे सारी टाजती जन्दी सी, बनोन समे उसनो इना स जोना, जिमे कोई शेह शादा मैल होवे, अते गुरु सहाब दा परकाश कर देना, परंतु जान समे जो जो चीज किसनो देनी होंदी, ओ उसनो दे दे, गुरु सहाब दी सवारी नू किसे गुर्दवारे जां गुर्द सेख़दे कर पचा दे, ते बाकी समान नू आगलवा दे सन, कुटिया आम तो औरते, सार काने जान सरवार दी होंदी सी, ओनो भी आगदी पेट कर दे सन, कोई नलकाद पटवान वाला होंदा, ता अहो पटवाद दे सन, आन्त ओथे वर्नन योग कोई वस्तू ना छड़ दे, ताके ना कोई निशान रहे, ना चगड़ा होवे, अते ना ही उस दी अयोग वर्तों हो सक सेवक वी तियाग पावना वाले सन, जीना दे मान वेच, कदे लाल सा नहीं उठ दी सी, के एह वस्तू बचा के राख लेए, जे किते अजेह होया वी है, ता उस दे अपने कर अग आद लग जान दी सी, जित्थों तक इमारत दी लकड़ी, जा होर समान दा संबंध है, जान दाद उस द्रखतों प्राप्त किती जान दी सी, जो सोक गया होंदा, जा आम वर्तों वेच ना ओन वाला होंदा, कुटिया दी उस सारी हमेशा कची एट दी होंदी सी, पर लेपन पोचन दे के अजेही लेश कुट दी सी, के संग मर्मर्वी उस दा की मुकाबला करेग बाबा नंसिक जी महराज संग दे मुकाबले हमेशा नीमी जगाते बैठ दे सन, गुर्दवरा नानक सर वेच बाबा जी ने सन 1913 तो ही शिरी सुखमनी साहब दे पाठ अरंब करवाद दे सन, पहलों पहल पके पठी नहीं सन होंदे, इसलई रात नों सुखासन कर देता जा गुर्दवरा नानक सर वेच समय समय विशेष दिन त्योहार मनाई जान दे हान, जीना वेच सब तो उत्तम अते हल ठाठ वेच मनाय जान वाला विशेष दिन पूर्णमाशी है पूर्णमाशी तो बिना बाबाजी होर ते हारानू वी महांता प्रदान करया करदेशन साल पिछों और वाले ते हारा विचों शिरी दमदमा साहब दी वसाखी, शिरी अम्रसर दी दवाली, शिरी तरंतारं साहब दी मस्या, शिरी अनंतपुर साहब दा होला महला, शिरी मुकसर साहब दी मागी, ते शिरी हजूर साहब दे दुशेरेनु मनोल लेई वी उपदेश देया कर देशान। पाई बाले दी जनम साखी अनुसार शिरी गुर्णानक देवजी दा प्रकाश वी पूर्ण माशी नू होया जिस करके पूर्ण माशी महान दिन बन गया साथगुरु शिरी गुर्णानक देवजी महराज वी पूरण अवतार सन ते पूर्ण माशी नू चंदरमा भी पूरण हुन्दा है जिसलेई इस देंतों पूरणता प्राप्त करंदा संदेश मिलदा है सो 열 सकता जी एथे पूर्ण माशीनों पारी इकाठ हुन्दा है ते संगता अपणियां मनों कामनामा पूरियां कर दियां हन इते माया दी पेटा नी चड़ दी पर शर्दा मुताबक संगत करों परशादा त्यार करके लियों दी है ते होर फाल फ्रूट भी इते चड़ों दी है ते महराजी निया खुशियां प्राप्त कर दी है लंगर चोवी कैंटे इते चल्दा रेंदा है बाबा नन सिंग जी महराज हरे एक प्राणी नू अम्रत शकन्दा संदेश दे हन बाबा जी चौदे सन जादवी अम्रत शक्या जावे सारे परवार समेद शक्या जावे ए ना होवे पती छाकले जां पतनी छाकले ते दुजा एमे रहे बच्या नू एक है के ना छड़ा जावे के ए आजे छोटे हन अते रैत नहीं राख सकदे बच्या नू अम्रत दा चूला देदना चाईदा है वड़े होके ओ अम्रत शक्या लेंगे बबाईदा फुर्मान सी के पंजा का कारा नू केवल सरीरते ता आरना ही काफी नहीं सगो सिखी जीवन बतीत करन दी लोड है सो आओ बड़े प्रेम नाल इस अस्थान दे दर्शन करिए इस वीडियो नू अग्गे तो अग्गे शेर जरूर करेओ ताके गुर्दवारा नानक सर ठाथ बारे होरना नू भी पता लग सके हुई या पुल्ला चुका दी खिमा बक्षनी जी दासन वाग्या देओ वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फते